एक दिन एक खरगोश एक पेड़ के नीचे सो रहा था। तभी उसके ऊपर एक फल गिरता है। वह सोचता है कि यह क्या हो रहा है। उसकी समझ में आता है कि आसमान गिर रहा है। वह भागने लगता है। भागते भागते वह काफ़ी दूर निकल जाता है। तभी उसे एक हाथी मिलता है। वह हाथी से कहता है, हाथी भाई भागो, आसमान गिर रहा है। हाथी भी कहता है, अच्छा आसमान गिर रहा है। वह भी उसके साथ लग जाता है और भागने लगता है। भागते भागते दोनों एक गीदड़ के पास पहुंचते हैं। गीदड़ को भी यही बात बताते हैं, कहते हैं कि आसमान गिर रहा है भाई, भागो यहाँ से, नहीं तो ऊपर गिर जाएगा। वह भी भागने लगता है और वह दोनों तीनों शेर के पास जाते हैं और यह सारा वृत्तांत शेर को सुनाते हैं। शेर कहता है, किसके ऊपर आसमान गिर रहा था बताओ। तभी सारे मिलकर कहते हैं कि खरगोश के ऊपर आसमान गिर रहा था, यही बताया। तो खरगोश से शेर पूछता है कि कैसे गिरा तुम्हारे।